कहती है तू ऐसे ही खड़ा हो धूप पे और सुखा। गंदे गंदे कमेंट आ रहे थे, sitara yaseen के सपोर्टर मुझे गालियां देते हैं। <laughs> हैं आगे देखा करें, कोई बंदा आपके कमेंट पढ़ के बेहोश ना हो जाए। करें बदतमीजो, जैसे Nosheen Multani को करते हो ऐसे कर लिया करो तो मुझे हंसी आ जाएगी। हाँ, हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप सब? ठीक है। तो व्यूवर्स, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया, लेकिन मुझे घर से प्यार नहीं मिला। घर से प्यार नहीं मिल रहा व्यूवर्स। व्यूवर्स, मेरे भांजे ने मेरे काले करतूत के इशारे जो दिए हैं, मेरी बीवी समझ गई थी। बदतमीजो, जैसे तुम लोग समझ गए थे वैसे मेरी बीवी भी समझ गई थी। अब मैं जब जब रोमांटिक हो के बीवी की तरफ जाता हूँ और कोई गाना गाता हूँ, मेरे प्यार की इतनी हो लंबी उम्र, वहीं पे डंडा उठा के मेरे सर पे मारती है और कहती है वो दो तस्वीरें किसकी है, तेरे भाने भांजे ने जो दिखानी थी वो किस किस की है। आई मेरे दिल पे ठा करके बजती है वो बातें। व्यूअर्स, दिल पर ने तो वीडियो बना दी, लेकिन मेरी ऐसी की तैसी बज गई है। मैंने फेशियल करवाया आज, मैंने मुंह चिट्टा किया, मैंने कहा आज संडे मनाएंगे हैं बीवी के साथ। <laughs> व्यूअर्स, व्यूअर्स, बदतमीजो, सितारा के सपोर्टर हो, मुझे गालियां देते हो। तुम लोगों को क्या बताऊं मेरी अंदर से क्या हालत है, गंदी हालत है, गंदी हालत। वो जैसे पार्लर वाली की गंदी हालत हुई पड़ी है ना, उसका बंदा सलाब में है। <laughs> मुझे भी ऐसे लगता मैं सलाब में आ गया हूँ। भांजे ने जब से तस्वीरों की बात की है ना, मेरी मिट्टी पलीत हो रही है घर में। और बेगम रात दिन जैसे ही मैं उसे थोड़ा सा इधर से छेड़ता हूँ ऐसे मारती है और कहती है दफा हो जाए यहाँ से, मुझे तस्वीरों का बता। हाय, साजिद ने भी थोड़ा सा इशारा दे दिया था अपनी वीडियो में है। हाय साजिद दिलबर, तुम लोगों ने मेरी मिट्टी पलीत करवा दी। व्यूवर्स, प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली, समझा करो, तुम लोग भी कमेंट कर जाते हो, वो पढ़ लेती है, हैं? उधर से भांजे ने मेरा मेरा घर खराब कर दिया। मैं तो चला था सितारा का घर खराब करने, मेरा अपना भी हो रहा है। <laughs> बस दुआ करो। एक तो मेरे पीछे ये फरीहा एडवोकेट पड़ गई है, वो कहती है मामा मुझे पसंद है, मामा मुझे पसंद है। बेगम पूछती है कि इसके साथ भी तेरा चक्कर है। अब मैं अपने चक्कर कैसे बचाऊं? लोगों कोई तो मदद करो लोगों।
<clears throat> बेगम के सामने तो मैं बहुत शरीफ बना हुआ था, मैं उसे लेटर लिखा करता था, मैसेज किया करता था। जब कराची में था मैं कहता होता था I love you मेरी जान की टोटी, <laughs> छोटी छोटी छोटी। मैं तो चला था किसी और का पर्दा फाड़ने, मेरा अपना पर्दा फाड़ दिया मेरे भांजे ने। <laughs> बदतमीज ऊपर से मुझे कमेंट करते हो गंदा मामू है, मामू तेरा पर्दा फाश, पर्दा फाश। <laughs> मैं असल में मेरा कोई ऐसा पर्दा नहीं है, बस ऐवें मुझे फंसाया जा रहा था। शुक्र है मेरी बहन जो है ना, है कुर्बान जाऊं सदके जाऊं अपनी भांजी बेबो छोटी पे और अपनी बहन पे, उन्होंने मुझे बर वक्त बचा लिया। लेकिन इमरजेंसी में मैंने भी वीडियो बना दी थी फ़ौरन, और मैंने कहा था कौन सी पिक्चर की बात कर रहे हो दिलबर, है साजिद? मैं इतना घबरा गया था कि साजिद का ताल्लुक <laughs> अंग्रेज औरतों के साथ लगा दिया। <laughs> असल में उस टाइम मुझे समझ कुछ नहीं आ रही थी, मैंने हमें बक बुक दिया। <laughs> बाद में अब मैं फ़ोन कर रहा हूँ साजिद को, साजिद मेरा फ़ोन उठा, फ़ोन उठा, मेरी बात करा मेरी बहन सितारा बहन से। साजिद मुंह नहीं लगा रहा मुझे, लोगों मेरी हेल्प करो। साजिद ने मुझे ब्लॉक कर दिया। मैं वैसे कोई रास्ता तो निकालूंगा बहन सितारा से मिलने का, आखिर वो मेरी बहन है। हाँ ये अलग बात है, जब उस पर कोई इल्ज़ाम लगा था तो मैंने खुद कहा था बाइकाट सितारा। असल में <clears throat> मेरा दिल कर रहा था हेटर बन के कैसा फील होता है। <laughs> बहुत कुत्ते वाली हुई मेरे साथ, <laughs> पप्पी वाली हुई मेरे साथ। <laughs> नहीं ये पप्पी नहीं, ये पप्पी वाली हुई। <laughs> हेटर बन के वैसे मुझे बहुत बुरा फील हो रहा था अंदर ही अंदर से। दस हजार कमेंट सितारा के सपोर्टर आके गालियां देते थे, ओए होए मैं तो डिलीट कर कर पागल हो गया था, मुझे कमेंट बंद करने पड़ रहे थे। वैसे हेटर बनने का नुकसान ये है कि आपको गालियां बड़ी खानी पड़ती हैं, हैं? हाँ हाँ व्यूवर्स, बचपन में कोई ऐसी गलती मत करना। हालांकि वो मेरा बचपना तो नहीं था, लेकिन बात कवर कर लिया था मैंने। <laughs> मैंने कह दिया था कि बचपन में मेरे से पाप हो गए थे, एक दो छोटे छोटे। <laughs> मज़ा बड़ा आ रहा था। लेकिन आजकल मेरे पीछे फरीहा पड़ी हुई है, फरीहा एडवोकेट, मैं तुम्हें लिफ्ट नहीं कराऊंगा, तुम जितना कर लो मामू मामू मामू, I am superstar.
My YouTube family, ये जो Nosheen Multani की लाइफ में फरीहा एडवोकेट आती है, वो मुझे फंसाना चाहती है। मुझे पता है इसके पीछे सितारा बहन और Sajid और दिलबर का हाथ होगा। वो कहते होंगे मामे की कमज़ोरी पकड़ो, लेकिन मैं अपनी कमज़ोरी कोई नहीं बताऊंगा। <laughs> मेरी बीवी मारती है मुझे। <laughs> मैंने आज बीवी को कहा चाय के साथ पराठा दे दो, उसने चाय के साथ दो लित्तर लगाए और कहा दफा हो जा, तेरी वो जो दो पिक्चर है वो किस किस्म की हैं जो तेरे भांजे ने लीक करनी थी। व्यूवर्स, बात मैं तुम लोगों से ये करना चाह रहा हूँ, कभी भी किसी के मसले में टांग मत अड़ाओ, कभी भी किसी के मसले में टांग मत अड़ाओ। जैसे मैंने सितारा के मामले में टांग अड़ाई और मेरी दोनों टांगे फंस गई। <laughs> क्या बताऊं, क्या बताऊं लोगों, सारा दिन कपड़े सिलाई कर करके हैंगर पे टंगता रहता हूँ, हैंगर पे टंगता रहता हूँ और बेगम फिर भी रोटी नहीं देती। बेगम कहती है आलू गोभी का सालन खुद बना। दिल पर, दिल पर, हाँ दिल पर, दिल पर क्या फंसा दिया तूने। मैंने बड़ा जज्बाती भांजा है ये मेरा। बचपन में जब मैं दिलबर को उठाता था अपनी गोद में, फौरन टट्टी कर देनी, छींक कर देना। हाय, दिलबर तूने वो भी नहीं सोचा तेरे मामे ने अपने हाथ पीले किए थे, हाथ पीले किए कई बार मैंने तुम्हारी टट्टी से। तूने मेरे राज खोल दिया भांजे। आज मेरी बीवी इतने दिन हो गया मुझे हाथ नहीं लगाने देती, ना मुझसे अच्छे तरीके से बात करती है। लोगों मैं तरस गया हूँ, मेरे से हंस हंस के बोलो, इतनी खुशी। सदमे में मेरा हासा निकल जाता है, सदमे में मैं बैठा होता हूँ, मेरा बार बार हासा निकल जाता है। डर के मारे मैं बाहर भी नहीं निकलता कि कोई मुझे भी पकड़ के मारे ना और ये ना कहे कि तू भी यूट्यूब चैनल बंद कर। अगर मेरा यूट्यूब चैनल बंद हो गया तो सितारा बहन के खिलाफ वीडियो कैसे बनाऊंगा? <laughs> बताओ। बाबर भला हो तेरा, ये बाबर ना होता ना आज ये मामा यहाँ पे ना बैठा होता। दिलबर, दिलबर तेरी मामी ने मेरा ओ करना था, कीमा ओ करना था। मैं यूट्यूब पे नजर ना था, अभी भी मैं जो नजर आ रहा हूँ ऊपर से नजर आ रहा हूँ, नीचे मेरी हालत बड़ी खराब है। बेगम ने <clears throat> बेलने मार मार के, देगचियां मार मार के टांगे मेरी सुजा दी और अभी तक पूछ रही है। बड़ी शक्की है ना, शक्की है। मेरी बहन सलमा पे गई है, वो भी शक्की है। इन दो बहनों के चक्करों में मेरे दो दो अफेयर कट के ले आया मेरा भांजा। पब्लिक भी पक्की हो गई है, समझदार है ना my YouTube family. अब मैं हेटर नहीं रहा, मैं भी बेबो की तरह आधा सपोर्टर हूँ। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ नाजरीन, जिस दिन मेरे थोड़े से व्यूज़ कम होंगे उस दिन मैं रिएक्शन दिया करूँगा। चुप कर सब्र की गोली खा के सुन लिया करना। मैंने तो अभी ये भी नहीं बताया कि Nosheen Multani की लाइव में फरीहा एडवोकेट मुझे लाइन मारती है और मेरा दिल करता है कि मैं उसे मैसेज करूं गंदे गंदे और कहूँ मेरे से प्यार की बातें कर, <clears throat> लेकिन बेगम कुटेगी। अब बुढ़ापा भी तो आ गया है ना, है। तो नाजरीन व्यूअर्स, आप लोगों को मैं ये बताना चाहता हूँ, जब से दिलबर भांजे ने मेरा थोड़ा सा पोल खोला है उस दिन से आपकी मामी जो है मुझसे आलू गोभी बनवाती है, चाय पराठे बनवाती है, कपड़े सिलाई करवाती है, कपड़े सिलाई करवा के इस्त्री करवा के हैंगर भी लगवाती है। आए हाय हाय कैसे मज़ा आ रहा है, आ हा हा हा, ओए होए होए होए, बल्ले बल्ले बल्ले। मैं फिर कभी कभी तो मेरे से कपड़े धुलवा के धूप पे खड़ा कर देती है और कहती है कि इस हैंगर पे कपड़े टांग के बाहर कपड़े सुखा के ला, वो भी अपनी अपनी छाती पे गर्मी गर्मी खाता है ये मामा। बड़ा बड़ा सब्र करना पड़ता है शादी के बाद। भांजे भांजे तूने वो दिन याद नहीं किए जिस दिन मेरे हाथ पीले हो जाते थे तुझे उठा के। उस टाइम तो पैम्पर का जमाना भी नहीं था लोगों, अपने भांजे को ऐसे उठाता था, कर देता था, मैं नहीं हाथों से धोता था। दिलबर दिलबर, हाँ दिलबर दिलबर, हाय हाय। बस व्यूअर्स दुआ किया करें, अच्छे अच्छे कमेंट किया करें, अच्छे अच्छे कमेंट करेंगे तो हमें भी खुशी होगी हैं। जितनी भी इमदाद भेजनी है चुपचाप इंस्टाग्राम पे आ जाओ, वहाँ पे भेज दो है। आ, यहाँ पे यूट्यूब पे मैं नहीं बता सकता, फिर अच्छी बात नहीं है ना है। हाँ फरूक भाई को मिलने गया था, वहाँ पे भी उसने मेरी मिट्टी मिट्टी बड़ी की, बर्दाश्त कर ली, मैंने सुन ली है। अंदर ही अंदर मैं भी डरा बैठा था व्यूअर्स कि मेरी बहन सितारा के फैंस इतनी सारी औरतें हैं, कोई डंडा, कोई सोटा, कोई लितर, कोई पता नहीं क्या कुछ लेके आके मेरी इंसल्ट ना करे, ये ना कहे कि हमने तो तुम्हें सब्सक्राइब किया था तुम्हारी बहन सितारा के लिए और तूने गद्दारी कर दी। इन औरतों के जुल्म से मुझे बहुत डर लगता है लोगों, व्यूअर्स, इतना डर लगता है। यहाँ से अंदाज़ा लगाओ, तेज़ धूप में मेरी बीवी मुझसे कपड़े धुलवा के मेरे ऊपर टांग देती है और कहती है तू ऐसे ही खड़ा हो धूप पे और सुखा। क्या बताऊं ये दर्द क्या है, तकलीफ क्या है ये। अब मुझे एहसास हुआ किसी के मामले में टांग मत अड़ाओ, हैं टांग मत अड़ानी चाहिए। टांग अड़ाएंगे तो आपका सर, टांगे, बाजू सब कुछ उड़ेगा।
व्यूअर्स, कल तो मेरी बीवी ने मुझे कह दिया चल बैंगन के मुंह वाले उठ जाए यहाँ से। बोलो बताओ क्या गुजरी होगी मेरे मुंह पे है। हालांकि मैंने फेशियल कराया था। बहुत दिल दुखी है, बड़ा दिल करता है किसी लड़की के साथ गंदी चैट करूं, गंदी गंदी बातें करूं, दिल बहलाऊं। <laughs> लेकिन बीवी मोबाइल छीन लेती है, फिर टेंशन हो जाती है मुझे है। <clears throat> Viewers, क्या दिल के हाल सुना। भांजा तो अपने घर में खुश है, उन्होंने तो वीडियो बना डाली कि हमारी सुलह हो गई, सुलह हो गई मामू मामू मामू। लेकिन मैं क्या बताऊं, बेगम से सुलह नहीं हो रही। बेगम मेरी रोज लितर प्लेट करती है और कहती है बता बता जालिम, बता शेखो, बता कि कहीं शाहरुख तुम्हें भी तो मोटरसाइकिल पे नहीं छोड़ के आता था। हाय रब्बा, क्या बताऊं, एक कान की इधर पड़ती है, दूसरी इधर पड़ती है। फिर मैंने कहा नहीं, शाहरुख नहीं मोटरसाइकिल पे छोड़ के आता था। मैं क्या बताता, मैं खुद जाता रहा हूँ। <clears throat> मैंने कहा नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, वो बच्चा है, उसने झूठ बोला है, उसके मुंह से निकल गई। व्यूअर्स, एक सबक मुझे हासिल हुआ है, वो ये सबक हासिल हुआ है, किसी के कपड़े उतारोगे उसने भी आके अपने फाड़ देने और आपके भी फाड़ देने, जैसे कि मेरे भांजे ने किया। हालांकि मैंने भी अपने भांजे पे इल्ज़ाम लगाए, लेकिन उसमें दम नहीं था। मैंने भी साजिद के ख़िलाफ़ बड़े इल्ज़ाम लगाए, उसमें भी दम नहीं था। लेकिन ये जो दो पिक्चर वाली बात और बच्चों वाली बात की है ना, मेरे घर में आज तक फसाद पड़ा हुआ है। बस दुआ करें मैं बच जाऊं, मेरा पाँच छः किलो वज़न जो है कम ना हो, ज़्यादा ही हो जाए, वरना मुझे कौन पहचानेगा। अभी तो मुझे चलो कह देते हैं ना, बैंगन दे मुँह वाले इधर आ, आ बर्तन धो, झाड़ू दे, सारे काम करता हूँ। खुदारा अपने पाप छुपा के रखो, किसी को मत बताओ। जैसे मेरे भांजे को पता है और वो मुझे ब्लैकमेल करके कहता है मामू मामू सुबह हो गई मामू। <clears throat> बस एक दफ़ा मैंने अपने भांजे को कहा था बैटरी चार्ज कर दो मेरे मोबाइल की बेटा, पासवर्ड लगाना भूल गया था। सारे मेरे पाप देख लिए मेरे भांजे ने। बस व्यूअर्स, ये होती हैं बचपन में ही गलतियां होती हैं। चलो सितारा तो पचास साठ साल की है, समझदार है, उससे गलती कोई नहीं होनी चाहिए है। हाँ, हम बच्चे कुछ हैं, हमसे हो गई तो कोई बात नहीं, वैसे हमारा सारा है ऐसे ही पापी ख़ानदान है। लेकिन <clears throat> गंदा हमने सिर्फ बहन को किया है। अच्छी है बेचारी, अच्छी है, पूरे ख़ानदान को यूट्यूब चैनल बना के दे दिए। हम सारा दिन पागलों की तरह ऐसे कैमरा करके फिर रहे होते हैं, ऐसे ऐसे करते हैं, फिर वीडियो डाल देते हैं, महीने बाद लाखों रुपए आ जाते हैं। भला हो वैसे उसका, लेकिन हम लोगों ने बड़ी कोशिश की, उसकी टांगें, उसके बाजू, उसकी इज्जत उछालने की कोशिश की, उसे नीचे गिराने की कोशिश की, नहीं गिरी, मजबूत खड़ी रही है। आखिर शेर बाप की बच्ची है, है समझदार है, सब्र वाली है बच्ची। हाय क्या बताऊँ, पता नहीं उसकी आह ना लग गई वो बेचारी की है। मेरे घर में अभी तक मेरी बीवी मुझे कहती है, ओए बैंगन दे मुँह वालिया, दस तेरा केदे नाल चक्कर है, कौन ए ओ। हाय मैं क्या बताऊं, मैं तो कुछ एक्सप्लेन भी नहीं कर सकता, अगली वीडियो में कर दूंगा। है बस व्यूवर्स, अकेला बैठा था, दिल किया कि आप लोगों से गप्पे लगा दूं। मेरी बेगम ज़रा फ़ोन पे बिज़ी है, मैंने कहा चलो मैं इधर बिज़ी हो जाऊं। है तो यही दिल का हाल था, यही दिल का हवाल था। गंदे गंदे कमेंट आ रहे थे, sitara yaseen के सपोर्टर मुझे गालियां देते हैं। <laughs> बर्दाश्त कर लेता हूँ, लेकिन मेरे से हाजमा बर्दाश्त होता नहीं है गालियों का वैसे। <clears throat> तो ठीक है व्यूवर्स, अभी मुझे इजाज़त दें, लेकिन अच्छे अच्छे कमेंट करें, अच्छे अच्छे तरीके से बात किया करें, हैं आगे देखा करें, कोई बंदा आपके कमेंट पढ़ के बेहोश ना हो जाए, हैं। तो इसके साथ ही अभी मामू को इजाज़त दें, लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि मैं नेक परवीन हूँ। परवीन कहाँ से आया यार, नेक शेख हूँ मैं, मैंने कोई पाप नहीं किया, फिर भी मेरी बीवी कहती है बैंगन दे मुँह आ लिया इधर आ, बैंगन दे मुँह आ लिया इधर आ। मुझे जाना पड़ता है, जाना पड़ता है व्यूवर्स, कपड़े भी सुखाने पड़ते हैं, धोने भी पड़ते हैं। और इसके साथ ही अभी मुझे इजाज़त दें, और एक बात याद रखें, कभी किसी के मसले में टांग मत अड़ाएं, वरना आपका सिर नहीं बचेगा ना टांगे बचेंगी। किसी का पर्दा उठाएंगे, आपके पर्दों क्या लीरो लीर हो जाएंगे। <laughs> तो इसके साथ ही अभी इजाज़त है मामू को, और अच्छे अच्छे कमेंट करें बदतमीज़ो, जैसे Nosheen Multani को करते हो ऐसे कर लिया करो तो मुझे हंसी आ जाएगी। हाँ। <laughs> तो इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब कर दो, नहीं अच्छी लगे तो फिर भी कर दो। हाथ जोड़ रहा हूँ तुम लोगों के आगे, मामू का मुंह देख लो बैंगन जैसा। ओके, अल्लाह हाफिज।